नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Banknifty Options की आज की परफॉर्मेंस के रिगार्डिंग। तो पहले मैं आपको बता देता हूं, आज है तेईस दस दो हज़ार तेईस, यानी कि भाई मैं तेईस अक्टूबर की बात कर रहा हूं। यहाँ पर जो काम हुआ है वो सारी बातें मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको लिए चलता हूं मेरे डीमेट अकाउंट के ऊपर। तो आप यहां पर चेक कर सकते हैं आज हमारा जो प्रॉफिट हुआ है वो आप टोटल यहां पर चेक कर सकते हैं, लगभग एक लाख अट्ठाईस हजार का यहाँ पर प्रॉफिट आज निकल कर आया है। ये कैसे आज जनरेट हुआ ये प्रॉफिट, इतना सारा प्रॉफिट हमने कैसे बनाया, वो सारी बातें हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों चेक कर लेते हैं कि यहाँ पर कैसे हमने इतना सारा प्रॉफिट अर्न किया। तो देखिएगा मैं लेके चलता हूँ आपको मेरे डीमेट, डीमेट नहीं चार्ट के ऊपर, क्योंकि भाई पहले हम डीमेट अकाउंट पे यहाँ पर आ चुके हैं। और आज मैं आपको बता दूं आज का स्ट्राइक प्राइस कौन सा था। तो स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन करने के लिए हम लोग करते क्या हैं, हम यहाँ पे सिंपल सा यहाँ पर जो अपना बैंक निफ्टी फ्यूचर जो होता है इसको, इसका जो ओपनिंग प्राइस होता है इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करते हैं।
New candle start.
तो जैसे कि देखिएगा बैंक निफ्टी का आपका फ्यूचर ये लगा हुआ है। मैं यहाँ पर मार्केट डेट के ऊपर जाता हूँ और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आज जो मार्केट ओपन हुआ था वो तिरतालीस हजार सात सौ नब्बे से ओपन हुआ था। ठीक है, अब तिरतालीस सात सौ नब्बे यानी कि नियरेस्ट आपको जो स्ट्राइक प्राइस मिलेगी वो रहेगी तिरतालीस हजार आठ सौ की। तो चलिए दोस्तों मैं आपको लिए चलता हूँ चार्ट के ऊपर, और चार्ट के ऊपर देखिएगा पहले मैं आपको ये बैंक निफ्टी फ्यूचर का चार्ट थोड़ा बताना चाहूँगा। यहाँ पर अगर आप देखें तो बैंक निफ्टी का फ्यूचर का चार्ट देखिएगा कुछ इस तरह से चल रहा था, और ओपनिंग कैंडल जो होती है वो फ्यूचर के चार्ट में आपको इस तरह से शो हो जाती है, जिससे आपको पता चलता है कि मार्केट आज यहाँ से ओपन हुआ था। तो ओपनिंग कैंडल मैंने जैसे क्लिक किया, यहाँ पर भी आप चेक कर सकते हैं तिरतालीस हजार सात सौ नब्बे से आज मार्केट ओपन हो चुका था। तो सिंपल सा आज हमें तिरतालीस आठ सौ यहाँ पर हमें सेलेक्ट करना था। तो सर यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर देखिएगा तिरतालीस आठ सौ जैसे आप लिखते हो तो तिरतालीस आठ सौ का कॉल और पुट यहाँ पर निकल कर आ जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको लिए चलता हूँ यहाँ पर बैंक निफ्टी के पुट ऑप्शन के चार्ट पर। इसके बाद मैं आपको ले लिए चलूंगा कॉल ऑप्शन पे। तो पहले हम बात करेंगे पुट ऑप्शन की, इसके बाद हम बात करेंगे कॉल ऑप्शन की। मैं पुट इसलिए पहले आपको दिखाना चाहता हूं क्योंकि लगातार आजकल मार्केट में डाउन ट्रेंड चल रहा है और डाउन ट्रेंड में आज पुट में ही काम हुआ था, कॉल में कोई भी काम नहीं हुआ था। तो कॉल हम लास्ट में चेक करेंगे, पहले हम यहाँ पर पुट देखने वाले हैं। तो चलिए मैं बार रिप्ले ओपन कर लेता हूं, यहां पर दिखा देता हूं कि कैसे हमें यहां पर काम करना था और यहां पर कौन-कौन सा सिग्नल जनरेट हुए थे जो ट्रेडेबल थे। तो देखिए मैं इसको बार रिप्ले को प्ले कर देता हूं। प्ले करने बाद देखिएगा मार्केट जब ओपन हुआ था तो कुछ इस तरह से आपको मार्केट ओपन होता हुआ दिखाई दिया था।
तो यहाँ पर देखिएगा इस तरह से मार्केट ओपन हुआ था और इस तरह से मार्केट यहाँ पर चल रहा था। तो मॉर्निंग में देखिएगा हमें कोई भी एंट्री करने के लिए यहाँ पर सिग्नल नहीं मिला था और इसके बाद देखिएगा मार्केट कुछ इस तरह से चल रहा था। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा आप देखिएगा क्योंकि इसके माध्यम से मैं आपके जितने भी डाउट थे वो सारे क्लियर करने वाला हूँ, तो वीडियो के अंत तक आप बने रहें। और यहाँ पर मैं आपको वो दिखाऊंगा कि software में जो सिग्नल जनरेट हुए थे वो हमें काम करने थे या नहीं करने थे, या फिर हमें कब काम करना चाहिए या फिर कब काम नहीं करना चाहिए, वो सारी बातें मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा आपका सिग्नल एक जनरेट हुआ ये वाला। तो जिस कैंडल पर सिग्नल जनरेट होता है इसको बोलते हैं साहब सिग्नल कैंडल, यानी कि यहाँ पर ओनली हमें सिग्नल देखना है, वॉच करना है, इस पे ट्रेड नहीं करना है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर चेक किया कि साहब यहाँ पर अपना बाय सिग्नल जनरेट हो रहा है, तो हम सिंपल से ये करेंगे कि इस कैंडल का क्लोजिंग होने का हम वेट करेंगे। तो कैंडल का क्लोजिंग टाइम आपको यहाँ पर मिल जाता है, देखिएगा दस बज के चौदह मिनट उनसठ सेकंड पर यह कैंडल क्लोज होने वाली है। जब तक आपको चेक कर लेना कि आपका वॉल्यूम ग्रीन है कि नहीं और आपका जो स्ट्रेंथ है वो लगभग कितना चल रहा है, क्योंकि आपकी जो स्ट्रेंथ है वो लगभग 35 से लेकर 40% ग्रीन कलर के अंदर होनी चाहिए। ठीक है, वॉल्यूम आपका ग्रीन होना चाहिए, जो कैंडल आपकी जनरेट हो रही है वो भी ग्रीन होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिएगा बाय सिग्नल आपको बनता हुआ नजर आ रहा है और जैसे ही ये कैंडल क्लोज होगी, ये देखिएगा जैसे ये कैंडल क्लोज होगी आपकी नेक्स्ट कैंडल जैसे यहाँ पर जनरेट होती है तो यहाँ पर आपको एंट्री कर लेना है। एंट्री करने से पहले थोड़ा आपको फिर से चेक करना है, नजर मारना है कि वॉल्यूम तो अपना ग्रीन है लेकिन स्ट्रेंथ अपना कितना है। तो स्ट्रेंथ यहाँ पर देखिएगा इस कैंडल पर भी आपका स्ट्रेंथ जो है वो 35 से लेकर 40% ग्रीन कलर के अंदर होना ही चाहिए। तो सिग्नल कैंडल जो होती है ओनली इस पे सिग्नल देखा जाता है, और जो एंट्री कैंडल होती है हमारी, एंट्री कैंडल जो होती है उसको बोलते हैं सेकंड कैंडल जो होती है उसको एंट्री कैंडल बोलते हैं। तो एंट्री कैंडल जो होगी हमारी, यहाँ पर हम फिर से सारी चीजें चेक करेंगे, वॉल्यूम और इसके साथ में मार्केट का स्ट्रेंथ। तो एंट्री कैंडल पर आपका स्ट्रेंथ जो है वो 35 से लेकर 40% होना चाहिए और entry candle is a decision making candle, क्योंकि यहाँ पर हम डिसाइड करके यहाँ पर एंट्री कर लेते हैं तो इसलिए हम एंट्री कैंडल इसको बोलते हैं। और डिसीजन जब लिया जाता है सारी चीज़ें चेक की जाती है, इसके बाद ही ट्रेड किया जाता है। तो हमने यहाँ पर सर ट्रेड किया और यहाँ पे एंट्री की। तो साहब आप देखिएगा, मैं आपको डीमेट पे आपको दिखा दूं कि 43,800 का अपना ये पुट ऑप्शन यहाँ पर देखिएगा मैंने एंट्री किया था। सबसे पहला मेरा काम जो हुआ था वो यहीं पर हुआ था, 43,800 का पुट ऑप्शन, जिसमें मेरा एंट्री हुआ था दो सौ अंठानवे रुपये साठ पैसे पे, और इसके बाद जो मेरा एग्जिट हुआ था तीन सौ अठारह रुपये सत्तर पैसे पे, जिसके अंदर मैंने लगभग बारह हजार साठ रुपये का प्रॉफिट यहाँ पर बनाया था। तो आपको दिखा दूं मैंने एग्जिट क्यों किया था, वो एग्जिट पीछे के करने के पीछे लॉजिक क्या था, हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से देखिएगा मार्केट थोड़ा आगे करा, आगे बढ़ने के बाद देख सकते हैं मार्केट ने आपका फर्स्ट टारगेट यहीं पर अचीव कर लिया था। इसके बाद देखिएगा फिर से आपकी कैंडल आपकी जनरेट हुई, इसके अंदर भी देखिएगा फर्स्ट टारगेट के आसपास मार्केट घूमा और यहाँ पर भी देखिएगा फर्स्ट टारगेट के आसपास मार्केट आपको घूमता नजर आ रहा है। तो दोस्तों मैंने हमेशा आपको बोला है कि जब भी मार्केट तीन कैंडल फर्स्ट सेकंड थ्री, यानी कि तीन कैंडल लगा लगातार फर्स्ट टारगेट के आसपास, अगर यानी कोई सा भी टारगेट हो, फर्स्ट हो या सेकंड हो, कोई सा भी टारगेट हो, अगर तीन कैंडल लगातार एक ही टारगेट के आसपास घूमती हुई नजर आ रही हैं, मतलब मार्केट पलटने वाला है। ठीक है, तो मैंने क्या किया, मैंने इस कैंडल के समथिंग लगभग मार्केट को यहाँ पर मैंने एग्जिट कर लिया था इस कैंडल पे, तो इसलिए मेरी एग्जिट प्राइस जो आई है वो तीन सौ अठारह रुपये सत्तर पैसा आई है। अभी हालांकि बहुत से लोग बोलेंगे आपने फर्स्ट टारगेट पहले से लगा के क्यों नहीं रखा, तो दोस्तों बताना चाहूंगा मैं टारगेट लगा के नहीं रखता, मैं टारगेट ओपन रखता हूं, ओनली ऐसे लगा के रखता हूं। ठीक है, तो एसएल यहाँ पर आपको क्या रखना था वो भी मैं आपको बता देता हूं। तो आप देखिएगा लेफ्ट साइड में आपको एक मैसेज बॉक्स यहाँ पर शो कर रहा होगा, जिसके अंदर देखिएगा बाइंग प्राइस के साथ साथ आपको नीचे दिखा दे, दे रहा होगा ट्रेलिंग एसएल, जो कि दो सौ चौहत्तर रुपए यहाँ पर था।
New candle start, new candle start.
ठीक है, तो हमने ट्रेलिंग एसएल क्या किया, मेंटेन किया और यहाँ पर देखिएगा टारगेट अचीव हुआ। टारगेट अचीव होने के बाद मार्केट यहीं पर घूम रहा। थर्ड कैंडल मुझे दिखाई दी कि यार ये दो तीन, तीन कैंडल लगातार अपने टारगेट के आसपास घूम रही है, मतलब मैंने यहाँ पर एग्जिट कर लिया, मैंने व्हाइट कैंडल का वेट नहीं किया। इसके बाद देखिएगा एग्जिट होने के बाद व्हाइट कलर की कैंडल जनरेट हुई, यहाँ पर भी आप वेट कर मतलब कि ये एग्जिट कर सकते थे। यहाँ पर भी अगर आप एग्जिट करते तो इस कैंडल का हाई देखिएगा तीन सौ अठारह के आसपास है, तो भी आपका एग्जिट जो होता है लगभग तीन सौ बारह पंद्रह के आसपास एग्जिट होता। तो इस तरह से यहाँ पर हमने एग्जिट करके बारह हजार का मुनाफा यहाँ पर बनाया था। ये मॉर्निंग का पहला ट्रेड था। ये आप चेक कर सकते हैं, टाइमिंग में देखिए बता देता हूँ लगभग दस बज के पंद्रह मिनट के आसपास सिग्नल जनरेट हुआ था। इसके बाद साहब देखिएगा इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद देखिएगा मार्केट आपका साइडवेज हो गया। साइडवेज होने साथ साथ आप चेक कर सकते हैं मार्केट के अंदर कोई भी ट्रेंड यहाँ पर नहीं बचा था और मार्केट देखिएगा साइडवेज यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा था। इसके बाद देखिएगा मार्केट ने फिर से हमें मौका दिया था एंट्री करने का, वो एंट्री मैं आपको दिखाना चाहता हूं। तो यहाँ पर आप टाइमिंग चेक कर सकते हैं, ऊपर लगभग साढ़े ग्यारह का यहाँ पर टाइम हो चुका है और हम सिंपल सा वेट कर रहे हैं कि यार मार्केट कुछ ना कुछ करके दे। तो आप यहाँ पर देखिएगा ये कैंडल आपकी जनरेट हुई यहाँ पर, ये देखिएगा, आप थोड़ा पीछे कर देता हूँ, ये देखिएगा, तो इसको बोलते हैं री एंट्री। री एंट्री जब होगी तो यहाँ पर ओनली सिंपल सा आपको एक ट्रायंगल बन के आएगा और यहाँ पर देखिएगा आपको सारी कंडीशन मैच करना है। जैसे देखिएगा वॉल्यूम आपका ग्रीन था, स्ट्रेंथ आपका लगभग 88% आपका यहाँ पर ग्रीन में है। ठीक है, तो यहाँ पर री एंट्री यहाँ पर जनरेट हुई। इसके बाद हम करेंगे क्या, थोड़ा सा वेट करेंगे कैंडल क्लोज होने का। जैसे हमारी कैंडल क्लोज हुई, अगली कैंडल जनरेट हुई, तो हमने यहाँ पर इसको री एंट्री किया।
तो जैसे कि आपको पता है, मैं जब भी ट्रेड करता हूं तो मेरा एल आई ब्लू का अकाउंट पे जब भी मैं ट्रेड करता हूं तो आपको अलग अलग स्ट्राइक प्राइस के अंदर ट्रेड करके बताता हूं। ऐसा इसलिए ताकि भाई मार्केट के अंदर लॉस हो, प्रॉफिट हो, ताकि आपको सभी चीज़ें क्लियरली अलग अलग दिखाई दे। तो मैंने सिंपल से ये किया, तिरतालीस आठ सौ का स्ट्राइक प्राइस चल रहा था, मैंने तिरतालीस सात सौ का स्ट्राइक प्राइस यहाँ पर लगाया और इसका चार्ट मैंने लगाने के बाद देखिएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर मैंने चेक किया लगभग दो सौ उन्यासी के आसपास लगभग एंट्री प्राइस आई है। तो मैंने सेकंड कैंडल पे यहाँ पर एंट्री किया, दिखाना चाहता हूँ तिरतालीस सात सौ देखिएगा पुट ऑप्शन ये रहा। यहाँ पर जो मेरी एंट्री हुई थी मार्केट को मैंने भागते भागते पकड़ा, लगभग दो सौ इक्यासी समथिंग मेरे को मार्केट पकड़ में आया। और पकड़ने के बाद देखिएगा मार्केट भाई देखिएगा ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाया, क्योंकि अपना री एंट्री का फंडा होता है कि जब भी आप री एंट्री करोगे तो आपको टेन परसेंट कम से कम आपको टारगेट रखना है। अगर टेन परसेंट आपका टारगेट नहीं मिलता तो आपको सिंपल से ये करना है कि मैसेज बॉक्स में आपको ट्रेलिंग एसएल दे रखा होता है, आपको ट्रेलिंग एसएल लगा लेना है और मार्केट में बने रहना है। या तो ट्रेलिंग एसएल ब्रेक होगा या फिर हमारा टेन टेन परसेंट का यहाँ पर टारगेट मिलेगा।
New candle start.
सिंपल से हमने यही किया। इसके बाद देखिएगा क्या हुआ। इसके बाद देख सकते हैं मार्केट थोड़ा आगे बढ़ा, यहाँ पर आगे बढ़ने साथ देख सकते हैं मार्केट के अंदर जो चाल चली है वो आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा मार्केट ने यहाँ पर ग्रीन कलर कैंडल जनरेट किया, लेकिन यहाँ पर देखिएगा कैंडल आपकी व्हाइट कलर में कन्वर्ट हो चुकी है। व्हाइट कलर जो होता है वो एग्जिट पॉइंट होता है, यानी कि स्ट्रिक्टली आपको यहाँ पर एग्जिट करना है। अब यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो हम सिंपल से यहाँ पर एग्जिट करेंगे। तो मैंने सर यहाँ पर इसको एग्जिट किया और एग्जिट का जो मेरा प्राइस था वो आप चेक कर सकते हैं। लगभग एग्जिट यहाँ पर दो सौ साठ के आसपास था, लेकिन सब मैं थोड़ा लेट एग्जिट कर पाया था, लगभग दो सौ अट्ठावन के समथिंग एग्जिट कर पाया था, जिसमें मुझे तेरह हजार का नुकसान हुआ है। और आपको मैं बता दूं, मैं जो भी ट्रेड करता हूं ये फोर्टी लॉट चालीस लोट के अंदर काम करता हूं। चालीस लोट मतलब छह सौ क्वांटिटी, ठीक है। तो मेरा जो भी यहाँ पर काम होता है चालीस लोट के अंदर काम होता है। जितने भी मैंने यहाँ पर ट्रेड किए हैं वो सारे के सारे चालीस लोट के ऊपर मैंने काम किए हैं, ठीक है। तो हो सकता है बहुत से लोग मेरे को बार बार कॉल करके पूछते हैं, सर आपका जो लॉस प्रॉफिट है वो कितने ट्रेड पे आया, कितने लोट पे आया, कितनी क्वांटिटी पे आया। तो दोस्तों मैं सिंपल से आपको बताना चाहता हूँ, मैं जितना भी काम करता हूँ इस अकाउंट के ऊपर वो सिर्फ और सिर्फ चालीस लोट से काम करता हूँ। भले वो मैं कॉल बाय कर रहा हूँ, पुट बाय कर रहा हूँ, जो भी ट्रेड होगी मेरी वो चालीस लोट से ही होगी। तो सर यहाँ पर देखिएगा मुझे नुकसान हुआ, लगभग साढ़े तेरह हज़ार का यहाँ पर नुकसान हुआ। इसके बाद से मुझे लग रहा था हो सकता है मार्केट आज साइड में चले, क्योंकि मैं मार्केट के अंदर ज़्यादा मूवमेंट नजर आ नहीं रहा था, बट फिर भी हम आस ला के बैठे हुए थे। मैंने फिर से यहाँ पर तिरतालीस आठ सौ का यहाँ पर स्ट्राइक प्राइस लगा के बैठा था, मैं चेक कर रहा था कि भाई कुछ मिले। इसके बाद देखिए क्या हुआ, इसके बाद देखिएगा मार्केट को इस तरह से नीचे आया, हमने यहाँ पर कोई डिसीजन नहीं लिया। इसके बाद देखिएगा चुपचाप यहाँ पर बैठे रहना है, कुछ ही नहीं करना है, सिंपल सी बात है, वेट करो। वेट करने के साथ साथ आपको जो सिग्नल मिलेगा उस पर सारी कंडीशन मैच होगी तो डेफिनेटली आपको मुनाफा मिलेगा ही मिलेगा। अब यहाँ पर सर एक मेरे पास क्वेश्चन आया था ये वाला, कि सर यहाँ पर एक री एंट्री बनी थी तो इसको ट्रेड करना था कि नहीं, तो बता दूं सर नहीं। इसके पीछे रीजन क्या था, लॉजिक क्या था, बताना चाहूंगा। जैसे हम री एंट्री करते हैं तो री एंट्री में क्या होता है, ये लाइन है ना, ये वाली, ये वाली, ये, ये आपकी लाइन जो है वो ग्रीन कलर की होना चाहिए। ये लाइन आपकी यहाँ से ग्रीन हुई है, यहाँ से ग्रीन नहीं होगी, ये लाइन आपकी यहीं से ग्रीन होगी। यानी कि जब री एंट्री आपका जनरेट होगा ना तभी ये लाइन ग्रीन होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि री एंट्री कैंडल आपकी यहाँ पे जनरेट हुई, लाइन आपकी आगे से ग्रीन हुई, ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसको आपको अवॉइड करना था, भले आपका मार्केट का वॉल्यूम ग्रीन हो, भले आपका स्ट्रेंथ काफी अच्छा था, तो इसको आपको ट्रेड नहीं करना, ठीक है। ऐसे सिग्नल को आपको अवॉइड करना है। ये लाइन जो ग्रीन हुई है वो यहाँ से अगर ग्रीन होती तो डेफिनेटली इसको हम काम करते, ट्रेड करते। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको सही लगी होगी, आप यहाँ से इसको समझ चुके होंगे, तो आपको इसको ट्रेड नहीं करना था।
New candle start.
इसके बाद देखिए क्या हुआ, इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट के अंदर यहाँ पर ज़्यादा मूवमेंट नहीं आया और मार्केट देखिएगा कुछ इस तरह से चलता रहा, ठीक है।
Buy trade, buy trade.
इसके बाद लेकिन यहाँ पर अगर चेक करें तो यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट में एक बाय का सिग्नल यहाँ पर जनरेट हुआ।
Hello smart trader, buy some lots.
अब ये बाय का सिग्नल जो था वो ट्रेडेबल था, हंड्रेड परसेंट इसको ट्रेड करना था। क्यों करना था, नीचा वॉल्यूम देखिएगा ग्रीन है, आपका मार्केट का जो स्ट्रेंथ है वो इकसठ परसेंट है ग्रीन कलर के अंदर, तो डेफिनेटली यहाँ पर ये बाइंग बनती है। लेकिन साहब मैं बताना चाहूंगा इस ट्रेड को सर मैंने मिस कर दिया थोड़ा, उस टाइम पे थोड़ा मैं ऑफिस के बाहर गया था, हालांकि मेरे पास जो कुछ कॉल भी आए थे मैंने उनको भी बता दिया सर मैं थोड़ा बाहर हूँ अभी मैं, इसलिए मैं मार्केट नहीं देख रहा हूँ, वॉच नहीं कर रहा हूँ। तो उस टाइम पे थोड़ा मेरे को काम आया था, एक्चुअली नवरात्रि का आज एंडिंग था, तो आज नवरात्रि का हवन होता हमारे घर पे, इसलिए मैंने देखिएगा थोड़ा टाइम लिया था बीच में, तो मैं इस टाइम में ऑफिस थोड़ा निकल के आ गया था, ठीक है। तो मैं लगभग यहीं से गायब था लगभग बारह समथिंग से, तो इसलिए मैं इसको ट्रेड नहीं कर पाया था। इसलिए हालांकि ट्रेड करता सर इसके अंदर काफ़ी पैसा मिलता, आपको बता दूं देखिए पैसा मिला इसके अंदर, ये देखिएगा। इसके बाद देखिएगा मार्केट के अंदर एक व्हाइट कलर कैंडल जनरेट हुआ, लेकिन मैंने आपको हमेशा बोला है जब आप फ्रेश सिग्नल एंट्री करते हो, फ्रेश मतलब जहां पर आपको बाय लिख के तो आता है, लिख के आएगा, इसको बोलते हैं फ्रेश सिग्नल। जहां पर आपका ट्रायंगल मिले साथ में बाय लिख के आया, मतलब ये फ्रेश सिग्नल है। तो यहाँ पर फ्रेश सिग्नल जब जनरेट होता है तो तब तक आपका टारगेट अचीव ना हो तब तक आपको एग्जिट करना ही नहीं है, भले ही आपका व्हाइट कलर का कैंडल जनरेट हो या फिर कोई भी एग्जिट पॉइंट जनरेट हो, आपको वहां पर एग्जिट नहीं करना है, ठीक है। तो हमने इसको एग्जिट नहीं किया और इसके बाद देखिए क्या हुआ, इसके बाद और इसके बाद देखिएगा मार्केट ने आपका फर्स्ट टारगेट यहाँ पर अचीव किया था, आपको दिखाना चाहता हूँ, देखिएगा, ये देखिएगा यहाँ पर हम ट्रेलिंग एसएल साथ बने हुए थे। ट्रेलिंग एसएल हमारा कितना है, दो सौ इक्यानवे का हमारा देखिएगा एसएल यहाँ पर ब्रेक नहीं हुआ, लगभग दो सौ अंठानवे तक का लगभग मार्केट लो लगा है। इसके बाद हमारा ट्रेलिंग एसएल ब्रेक नहीं हुआ। इसके बाद देखिएगा मार्केट ऊपर गया और मार्केट देखिएगा फर्स्ट टारगेट यहाँ पर अचीव कर दिया है। इस सिग्नल के अंदर लगभग हमें यहाँ पर लगभग बीस से लेकर चौबीस पॉइंट का यहाँ पर मुनाफा मिला है, ठीक है। तो इसके अंदर हमने काफी अच्छा मुनाफा बनाया। इसके बाद यहाँ पर एग्जिट होने के बाद देखिएगा मार्केट यहाँ पर कुछ इस तरह से चलता रहा, तो यहाँ पर भी देखिएगा हमने यहाँ पर मुनाफा बनाया है।
इसके बाद देखिएगा मार्केट थोड़ा नीचे आया, नीचे आने के बाद भी मार्केट देखिएगा मार्केट के अंदर एक क्लोजिंग टाइम यानी कि लगभग दो बजे के बाद यहाँ पर फिर से एक यहाँ पर शानदार सिग्नल जनरेट हुआ था, जो कि भाई यहाँ पर देखिएगा कुछ इस तरह से बना था। अब यहाँ पर देखिएगा कुछ लोगों के डाउट हैं, मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ, सारी चीजें क्लियर करना चाहूंगा दोस्तों। देखिएगा तो यहाँ पर देखिएगा जिस कैंडल पर आपका सिग्नल जनरेट होता है उसको क्या बोलते हैं, सिग्नल कैंडल, और अगली अपनी एंट्री कैंडल। तो एंट्री कैंडल पे यहाँ पर देखिएगा आपको एक रेड कलर का नाइन नंबर यहाँ पर बन के आया था। ये जो होता है ये एग्जिट पॉइंट होता है। अगर ऐसा कभी भी आपको मिलता है तो आपको क्या करना है वो चीजें समझ लीजिएगा। तो देखिएगा बताना चाहूंगा, ठीक है, थोड़ा मैं इसको पीछे कर लेता हूं ताकि आपको सब चीजें क्लियरली समझ में आए। तो देखिएगा ये इसको मैं पीछे कर देता हूँ, यहाँ पर देखिए इस कैंडल पे आता हूँ। तो this is a signal candle, और सिग्नल कैंडल पर हम क्या करते हैं, ओनली हम वॉच करते हैं, इस पे ट्रेड नहीं करते। तो सिग्नल कैंडल पर अगर नाइन नंबर बन के आ जाए, जैसे कि इस तरह से बन के आ जाए, तो भाई हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, अगली कैंडल से हम एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। सिग्नल कैंडल पर अगर रेड कलर का नाइन नंबर बनकर आ जाए और नेक्स्ट कैंडल अगर जनरेट हो, वो सब चीजें बढ़िया हो, तो वहां पर हम एंट्री कर सकते हैं। लेकिन एंट्री कैंडल पर अगर नाइन नंबर ऐसा लिख के आ जाए तो आप यहां पर एंट्री नहीं करोगे, भले आपकी सारी कंडीशन यहां पर फुलफिल हो, ठीक है। इस चीज को आपको ध्यान में रख के काम करना है। ये क्वेश्चन का आंसर में देखिएगा बहुत से लोगों का होगा क्वेश्चन, इसका मैं आंसर देना चाहता हूं। तो इस कैंडल पर आपको एंट्री नहीं करना था, आप इस पे एंट्री नहीं कर सकते, ठीक है। अब देखिएगा क्या हुआ। इसके बाद देखिएगा मार्केट को इस तरह से चला, मार्केट देखिए यहाँ से आगे बढ़ा, आगे बढ़ने साथ साथ मार्केट एकदम आगे भागा। अब यहाँ पर देखिएगा बहुत से लोगों ने सर दुख मनाया। अब बहुत से लोग यहाँ पर काफी ज्यादा दुखी हो गए थे, अरे यार यहाँ पर सिग्नल जनरेट हुआ लेकिन यहाँ पर हमें एंट्री नहीं करने दिया, कितना अच्छा यहाँ पर मुनाफा निकल गया। सर मुझे भी लगा था, मुझे भी ऐसा लगा था यार मैं एंट्री नहीं कर पाया, यार मैं क्या करूं यार, इतना सारा प्रॉफिट निकल गया। सर मुझे भी काफी गुस्सा आया था, आपको भी सर गुस्सा आया होगा, लेकिन rule is a rule, rule follow करोगे साहब तो ही पैसा बनेगा। इसने आज तो पैसा दे दिया लेकिन हर बार ऐसा होगा तो पैसा नहीं देने वाला, क्योंकि एंट्री कैंडल पर अगर नाइन नंबर आ गया मतलब कुछ तो लफड़ा है, कुछ तो प्रॉब्लम है। अब लेकिन करना क्या है, यहां पर देखो आपका री एंट्री यहां से जनरेट हुआ इस कैंडल से। थोड़ी मैं कैंडल की देखिएगा हाइट बढ़ा देता हूं, ये देखिएगा थोड़ा इसको मैं पास में लाके आपको दिखा दूं। ये देखिएगा इस कैंडल पर आपको एक री एंट्री करने का सिग्नल यहां पर मिला, ये वाला ट्रायंगल जनरेट हुआ यहां पर। तो सर आपको यहां पर री एंट्री करना था, ठीक है। तो यहां पर अगर देखें तो री एंट्री यहां पर जनरेट हुई, वॉल्यूम ग्रीन है, स्ट्रेंथ काफी अच्छा है, 90% स्ट्रेंथ है ग्रीन कलर के अंदर, डेफिनेटली री एंट्री करेंगे। लेकिन साहब मैंने क्या किया, इस स्ट्राइक प्राइस के ऊपर री एंट्री नहीं किया, मैंने सिंपल सा तिरतालीस सात सौ पर काम कर ही चुका, तिरतालीस आठ सौ पर काम कर ही चुका था, मैंने तिरतालीस छह सौ का स्ट्राइक प्राइस लगाया और यहां पर री एंट्री मैंने यहां से किया।
ठीक है, तो 333 के आसपास री एंट्री बना था, हमने नेक्स्ट कैंडल से एंट्री करनी थी। तो नेक्स्ट कैंडल पे आसपास अगर देखें तो भाई हमारा जो री एंट्री हुआ था, देखिए बताना चाहूँगा, लगभग री एंट्री मेरा भागते भागते हुआ था 342 के आसपास हुआ था री एंट्री। और री एंट्री होने के बाद सर मैं वेट कर रहा था कि मार्केट क्या करे, व्हाइट कलर कैंडल जनरेट करेगा तो ही मैं एग्जिट करूंगा, अदरवाइज नहीं करूंगा। तो देखिएगा मार्केट के अंदर मूवमेंट, मार्केट काफी तेज भागा और सर मन में आया कि मैं यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लूं इस कैंडल पे, क्योंकि साढ़े छह सौ चला गया था मार्केट।
New new candle start.
यहाँ पे लगा यहाँ पर बुक कर लूं सर, लेकिन वो कहता ना दिल है कि मानता नहीं, मुझे लगा हो सकता मार्केट और ज्यादा भागेगा, हो सकता है आठ सौ चला जाए सर, लग रहा था, क्योंकि जब प्रॉफिट आता दिखता है ना सर दिमाग काम नहीं करता, सर मेरा भी नहीं करता। ठीक है, तो यहाँ से एंट्री करने के बाद लगभग साढ़े छः सौ जो मार्केट गया भाई, मेरे डीमेट अकाउंट में लगभग दो लाख के ऊपर का प्रॉफिट मुझे शो कर रहा था, दो लाख के ऊपर का। और मुझे ऐसा लग रहा था आज तो सर आप लखपति बन गए साहब, आप तो जिंदगी का पहला प्रॉफिट आज काफ़ी अच्छा हो गया। लेकिन सर मैंने थोड़ा वेट कर लिया, थोड़ा होल्ड कर लिया। इसके बाद देखिए थोड़ा मार्केट नीचे आया, नीचे आने के बाद देखिएगा थोड़ा मैं फिर से वेट करता रहा और यहाँ पर एक ट्राइंगल, यहाँ पर देखिएगा एक येलो कलर का यहाँ पर इंडिकेशन आया ये वाला कि बेटा निकल लो वरना मार्केट गिर जाएगा। और सर देखिएगा मैंने जैसे ही यहाँ पर एग्जिट किया फिर से व्हाइट कलर की कैंडल यहाँ पर जनरेट हुई, तो मेरा एग्जिट प्राइस जो था बताना चाहूँगा पाँच सौ अट्ठावन रुपये से एग्जिट कर पाया। हालांकि मैं चाहता छः सौ, साढ़े छः सौ पे एग्जिट कर, कर सकता था, लेकिन सर ज़्यादा लालच के चक्कर में रुक गया, यहाँ पर मैंने ज़्यादा प्रॉफिट नहीं ले पाया। सिर्फ और सिर्फ एक लाख उनतीस हज़ार का ही यहाँ पर मैंने प्रॉफिट बुक किया। प्रॉफिट बुक करने के बाद जो मेरा टोटल यहाँ पर नेट प्रॉफिट निकल के आया वो आया एक लाख अट्ठाईस हजार रुपए का। भाई काफी ज्यादा शानदार यहाँ पर मुनाफा बना। हालांकि इस प्रॉफिट को देख के सर आप खुश होंगे, लेकिन सर मैंने देखा था डीमेट अकाउंट में दो लाख के ऊपर प्रॉफिट दिख रहा था, तो थोड़ा सा दुखी हूँ यार कि दो लाख प्रॉफिट मैंने बुक नहीं करा, यहाँ पर एक लाख अट्ठाईस बुक कर पाया। चलो सर होता है मार्केट के अंदर भाई, आप भी, आपने भी देखा होगा, आप जब ट्रेडिंग करते होंगे आपका भी कभी कभी डीमेट अकाउंट में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट आ रहा होता है, लेकिन आप बुक नहीं कर पाते और कम प्रॉफिट बुक कर पाते हो, होता है। ठीक है, तो सर आज इस तरह से काम हुआ। इसके बाद देखिएगा मार्केट जो चला है वो यहाँ पर, यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ये देखिएगा यहाँ पर मार्केट क्लोज हो चुका है। तो इस तरह से आज हमने जो भी काम किया वो सारी चीज मैंने शेयर कर दी। ये सर था पुट ऑप्शन। अब बात करना चाहूंगा सेम स्ट्राइक पर यानी तैंतालीस आठ सौ का कॉल ऑप्शन दिखा दूं आपको मैं।
New candle start.
ये देखिएगा कॉल ऑप्शन में अगर देखेंगे सर तो कोई भी यहाँ पर ट्रेडेबल सिग्नल नहीं बना। ये देखिएगा यहाँ से मार्केट ओपन हुआ, ओपन होते से लगातार मार्केट नीचे गिरा, बाय सिग्नल जनरेट हुआ, देखिएगा वॉल्यूम रेड था, स्ट्रेंथ नेगेटिव था। फिर से देखिएगा बाय सिग्नल जनरेट हुआ, वॉल्यूम रेड था, स्ट्रेंथ नेगेटिव था, काम नहीं किया। ठीक है, तो आज सिर्फ और सिर्फ हमने आज पुट ऑप्शन के अंदर ही काम किया और पुट ऑप्शन के अंदर काम करके आज काफ़ी अच्छा मुनाफा हमने बनाया। और साथ साथ सर दोस्तों मैं आप देखिए टेलीग्राम पे भी आपको चाहिए शेयर करता हूँ, उसके अंदर बता देता हूँ कि मार्केट का बैंक निफ्टी का सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा, जिसके अकॉर्डिंग आप मार्केट का बड़ा टारगेट बड़ा टारगेट आप आज इजीली अचीव कर सकते हो। और आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा, मैंने सैटरडे के दिन आपको पहले ही बता दिया था कि सोमवार के दिन 23 अक्टूबर को मार्केट के अंदर क्या होने वाला है, फिर से बजेगी खतरे की घंटी, मैंने पहले आपको बता दिया था। तो जिन जिन लोगों ने वीडियो देख के काम किया होगा सर, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पैसा अर्न किया होगा। हालांकि मैं मार्केट प्रेडिक्शन का वीडियो डेली बेसिस पर नहीं बनाता हूं, लेकिन जब मुझे लगता है कि यार कुछ बड़ा होने वाला है, उस दिन मैं आपको वीडियो बना के देता हूं मार्केट प्रेडिक्शन वाली, और उसमें अगर आप काम करोगे ना 99% आप वहां पर पैसा बना के ही जाओगे, ठीक है। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो इसको भी चेक करके आप देख सकते हो भाई, वहां पर मैं आपको सब चीज़ पहले ही बता दिया था और हूबहू आज मार्केट के अंदर वो ही हुआ है, ठीक है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। एक चीज़ बता दूं दोस्तों, हमारे यहाँ पर जो ऑफर चल रहे थे वो आज एक्सपायर हो रहे हैं, क्योंकि आज नवरात्रि का आज लास्ट दिन है। हालांकि लेकिन भाई पब्लिक की काफ़ी डिमांड थी सर दशहरा तक उसको रखें, तो इसलिए हमने उसको एक्सटेंड करके दशहरा तक यानी कल 24 तारीख तक उसको रख दिया है। तो अभी आप आएंगे वेबसाइट पे तो ऑफर जो है वो कल दशहरा तक भी चलेगा दिन भर। तो जो लोग ऑफर का लाभ उठाना चाहते हैं उठा लीजिए। कल के बाद ऑफर क्लोज हो जाएगा, इसके बाद ऑफर नहीं मिलेगा। हमारी जो भी प्राइजेस है उस पर ही software आपको मिलने वाला है। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.